हेलो एवरीवन, आज हम कर रहे हैं Disney frozen theme cake का डेकोरेशन और ये cake था पाइनएप्पल फ्लेवर में। तो मैंने cake स्पॉन्ज को थ्री लेयर्स में कट करके उसकी अच्छे से लेयरिंग कर ली है और अभी हम कर रहे हैं cake में फ़ाइनल फिनिशिंग। और जब भी आप cake में फ़ाइनल फिनिशिंग करें तो आपको हर बार स्केल को या पैलेट नाइफ़ आप जिससे भी फिनिशिंग देते हैं उसको अच्छे से हर बार क्लीन कर लेना है। उसके बाद ही आपको दोबारा उसे cake cake पर लगाना है। ठीक है तो यहाँ पे सबसे पहले हम उसके लिए fondant के टॉपर्स रेडी कर ले रहे हैं और इसकी पिक मुझे कस्टमर ने सेंड की थी तो मुझे उसे, उसी अकॉर्डिंग बनाना है। तो मैंने यहाँ पे fondant के थ्री डी हार्ट्स बना ले रही हूँ और फिर उसको हम टूथपिक में इंसर्ट कर देंगे और वो टूथपिक बाहर ना निकले इसलिए हम अच्छे से उसको fondant को थोड़ा सा टूथपिक में रोल कर लेंगे। इसी तरीके से मुझे यहाँ पे चार हार्ट्स बना करके रेडी करने थे तो मैंने थोड़ी सी fondant का पोर्शन लिया, उसको थोड़ा सा प्रेस करा और एक साइड से हमको उसको प्रेस करना है और दूसरी साइड से टूथपिक इंसर्ट करके हमको उसमें हार्ट की शेप दे देनी है और फिर then हम उसमें टूथपिक इंसर्ट कर देंगे। इसी तरीके से हम हार्ट के सारे ही टॉपर्स बना करके रेडी कर लेंगे। बहुत ही ईजिली बन जाता है, आपको आ, किसी भी कटर वगैरह की, किसी भी टूल वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं है। ईजिली आप हार्ट शेप के जो भी टॉपर्स हैं आप ईजिली बना सकते हैं fondant से। और fondant मैंने यहाँ पे ब्लू कलर की जो ली है तो मैंने इसमें वाइट fondant में ही ब्लू कलर ऐड किया है और वो लिक्विड कलर ही ऐड किया, जेल कलर मेरे पास था नहीं। और जनरली मैं वाइट और ब्लैक कलर में ही fondant लेती हूँ, बाकी वाइट fondant में ही हम कलर्स ऐड करके उसको डिफरेंट कलर्स में बना सकते हैं। और अभी यहाँ पे फिर से मैंने ब्लू fondant को रोल कर लिया है, उसमें से मैंने देख सकते हैं आप ये मैं इसकी एल्ज़ा की फ़्रॉक बना रही हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो थोड़ी सी fondant मैंने उसमें से कट कर ली है और एक्स्ट्रा पोर्शन हम उसका निकाल लेंगे और नीचे से थोड़ा सा कर्व का शेप दे देंगे और इस तरीके से हमको उसकी प्लेट्स बनानी है। और इसी तरीके से हमें थ्री फ्रॉक्स बनानी है, वो भी डिफरेंट साइज़ की। तो ये सबसे पहले मैं छोटी वाली साइज़ में फ़्रॉक बना रही हूँ, फिर इससे थोड़ी बड़ी थोड़ी बड़ी करके ऐसे करते हुए हम इसमें तीन डिफरेंट साइज़ की फ़्रॉक बना करके रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्लेट्स बना दी हैं, इसको हम साइड में रख लेंगे और उसी fondant में से अगेन मैं fondant का पीस कट करूँगी और फिर से उसमें इसी तरीके से प्लेट्स देते हुए हम एल्ज़ा की जो फ़्रॉक है ब्लू कलर में हम रेडी कर लेंगे।
और इस थीम का cake मैं अभी फ़र्स्ट टाइम ही बना रही थी तो मुझे इसका कोई आइडिया नहीं था।
हर बार मैंने फ़्रॉक को कुछ डिफरेंट टाइप से बनाया है, तो इस तरीके से बाकी नीचे की दो फ्रॉक तो हमारी अंदर चली जाएंगी, ऊपर की ही मेन फ्रॉक की फिनिशिंग जो है वो अच्छे से दिखने वाली है। तो देखिए मैं आपको शायद एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ अच्छे से, आप वीडियो में देख के समझ सकते हैं कि कैसे मैंने फ़्रॉक बना करके रेडी कर ली हैं। और इसी तरीके से एक और हम सबसे छोटी साइज़ की फ़्रॉक बनाकर भी ले लेंगे। और देखिए इसके ऊपर मैं प्लेस करके देख ले रही हूँ कि साइज जो फ़्रॉक की साइज़ है वो सेम है कि नहीं। हमें तीनों फ़्रॉक सेम साइज़ में नहीं बनानी है और अलग अलग डिफरेंट साइज़ में हमको तीनों बनानी है। तो फाइनली मैंने ये तीनों फ्रॉक्स बना ली हैं, इसको मैं आपको रख के दिखा रही हूँ कि तीनों डिफरेंट साइज़ेस में हमने बनाई है। और जब मैं ये बना रही थी cake तो उस टाइम इतनी ज़्यादा बारिश हो रही थी, तो इतनी ज़्यादा fondant में दिक्कत आ रही थी। बारिश के सीज़न में तो fondant से काम करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता ही है।
तो मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर बहुत सारा मैं डाल डाल कर fondant से काम कर रही हूँ, क्योंकि fondant बहुत ज़्यादा स्टिकी हो रहा था। तो मैंने बहुत सारे यहाँ पे fondant डाला है, उसको हम बाद में क्लीन भी कर लेंगे जो भी एक्स्ट्रा fondant है। और ये टॉपर्स बना करके मैंने एक एयर टाइट कंटेनर में डाल करके रख दिए थे। और cake की डिलीवरी से अप्रॉक्स आपको हाफ एन आवर पहले ही आपको ये cake में लगाना है, या आप तब कस्टमर को पहले ही बता दीजिए आप कब cake लेने आने वाले हैं, आप मुझे हाफ एन आवर पहले कॉल कर देना। उसके बाद ही आपको ये टॉपर्स cake पे लगाने, नहीं तो सारे टॉपर्स जो हैं आपके वो मेल्ट हो जाएंगे, क्योंकि fondant लगाने के बाद हम cake को फ्रिज में भी नहीं रख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मेरे को जो मैं cake बना रही थी बेबी गर्ल का, वो फाइव इयर्स की हो रही हैं, तो मुझे यहाँ पे फाइव लिखना था। तो मैंने यहाँ पे ब्लू कलर की fondant को ही थोड़ा सा रोल करके हाथ से ही मैंने इसमें फाइव बना लिया है, कोई कटर वगैरह का मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है। और इसको मुझे वाइट fondant के ऊपर स्टिक करना था। वाइट fondant को मैंने थोड़ा सा लिया है, तो थोड़ा सा पीस, और उसको चारों साइड से कट करके एक स्क्वायर के जैसा हमको पीस ले लेना है। और थोड़े से पानी की हेल्प से हम इसमें फाइव को स्टिक करेंगे। Fondant को अगर हमें fondant पर ही स्टिक करना है तो थोड़ा सा पानी की हेल्प ले सकते हैं, क्रीम पे तो वो ईजिली स्टिक हो ही जाती है, और fondant पे स्टिक करने के लिए थोड़ा सा पानी स्टिक कर लेंगे हम उसमें पहले। और अभी मेरे पास ये लेटर वाले कटर हैं, तो मैं इससे बेबी का जो भी नेम है उसके लेटर्स कट कर ले रही हूँ। और चाहें तो आप आइसिंग से भी लिख सकते हैं या फिर सिलिकॉन वाला मोल्ड आता है वो थोड़ा सा सस्ता होता है, आप उससे भी ये नेम के लेटर्स बना सकते हैं। जब तक मैं fondant के टॉपर्स बना रही थी, cake को मैंने फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था। cake भी हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। और अभी मैंने यहाँ पे क्रीम में थोड़ा सा ब्लू कलर ऐड करके एक स्काई ब्लू कलर में क्रीम को रेडी करके एक पाइपिंग बैग में उसको फिल कर लिया है। और यहाँ पे मैं इसे स्नो फ्लेक्स के जैसे डिज़ाइन बना रही हूँ cake की साइड पे। साइड पे तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि मैं कैसे बना रही हूँ। देखिए मैं टॉप पर भी आपको बना के दिखा रही हूँ। एक आपको स्ट्रेट लाइन खींचनी है, दो स्लाइंटिंग लाइन खींचनी है और फिर आपको वी के जैसे उस पर बनाते जाना है और आपके स्नो फ्लेक्स बन के रेडी हो जाएंगे। कस्टमर ने जो मुझे पिक भेजी थी उसमें तो fondant के स्नो फ्लेक्स बने हुए थे, बट मेरे पास इसका कटर नहीं था, fondant कटर, तो इसलिए मैंने यहाँ पे फिर उसको क्रीम से मैंने रिप्लेस कर दिया है। और देखिए क्रीम से भी हमारे बहुत ही प्यारे स्नोफ्लेक्स बन के रेडी हो जाएंगे। जहाँ पे हमें डॉल का टॉपर लगाना है, एल्सा का टॉपर, वो फ्रंट के एरिया को मैं छोड़ दूंगी। वहाँ पे हमें स्नोफ्लेक्स नहीं बनाने हैं क्योंकि वहाँ पे डॉल लगेगी, उसकी फ़्रॉक वगैरह बनाएंगे, तो वहाँ पे हमें स्नोफ्लेक्स नहीं बनाना है। फ्रंट का एरिया मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया है। और अभी यहाँ पे मैं एल्सा के टॉपर को इंसर्ट कर दूंगी। और ये मैंने इसकी गूगल से प्रिंट जो है वो निकलवाई, यानी गूगल से मैंने इसको डाउनलोड कर लिए थे इसकी डिफरेंट टाइप के एल्सा के टॉपर को, और उसका मैंने ग्लॉसी पेपर पे प्रिंट निकलवाया, उसको कटिंग की और मैंने टूथपिक पे इंसर्ट करके फिर हमने उसको cake पर लगाया है। तो इस तरीके से आपको तीस चालीस रुपये में ये शीट में आप प्रिंट निकलवा सकते हैं ईजिली, तो बहुत ही सस्ता पड़ता है। और यहाँ पे देखिए मैंने सारी फ़्रॉक को अब मैंने स्टिक कर दिया है। cake मतलब cake को अब मुझे ऑलमोस्ट डिलीवर करने का टाइम हो गया था, तो मैंने फ़्रॉक को तीनों ही फ्रॉक को लगा दिया है और जो हार्ट के हमने टॉपर बना करके रेडी किए थे चारों, उसको भी हम cake की बैक साइड पे जैसा मुझे कस्टमर ने फ़ोटो भेजा था, उस अकॉर्डिंग मैं लगा दूँगी। और जो कॉर्नफ्लोर आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा दिख रहा है, उसको मैं ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा क्लीन कर दूँगी, क्योंकि क्या करें, रेनी सीज़न था तो बिना कॉर्नफ्लोर के तो काम होता ही नहीं fondant से। तो मैंने वो क्लीन कर दिया और फाइव नंबर वाला जो हमने टॉपर बनाया था fondant का, वो भी मैंने साइड में स्टिक कर दिया है। और बेबी के नेम के जो मैंने लेटर कट किए थे, उसको भी मैं cake की, cake बोर्ड की साइड पे स्टिक करूँगी। और यहाँ मुझसे एक गड़बड़ हो गई, मैंने जो फ्रॉक का बेल्ट बनाया वो थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा बन गया था और सही से cake पे वो स्टिक भी नहीं हुआ, तो इसके कारण ना मेरी साइड की जो क्रीम ख़राब हो गई थी cake की, तो इसलिए अब उसको हाइड करने के लिए मैंने यहाँ पे अगेन दोनों साइड पे स्नो फ्लेक्स बना दिए ताकि जो हमारी क्रीम थोड़ी सी फिनिशिंग बिगड़ गई है वो ना दिखे। और थोड़े से मैंने यहाँ पे ज़ीरो साइड साइज़ के वाइट कलर के पर्ल साइड किए हैं। हमारा cake रेडी है। आप लोगों को आज का cake का डेकोरेशन कैसा लगा कमेंट करके बताना।